मेरा मन हो सुन्दर, वानी सुन्दर जीवन सुन्दर, ले प्रभु बीन तया के सागर, सब्रकुन आपर क्यान उजागर पुजर्शी सिदात मुरीजे महरा साब को मेरा भाव पुर्वक नमन, अत्रविजाजित सभी लोगों को जय जिनेंद्र यहां पर उपस्तित सभी लोगों से निवेदन है, अगर जो समाइक नहीं ले रहे हैं, प्लीज अपना फोन साइलेंट में डाल दें मैं दर्शन आपका आज का होस्ट और दोस्त, अब मैं अमंतरीत करना चाहूंगा श्री प्रभीन जी नहार को कि आके वेलकम स्पीच दे मैं दर्शन पर दोस्तित सभी लेकिन दर्शन समय को आपका होस्टा होती है, इसके हिसाब से कारी करते हुए आज की सानल तर फिरतर ज़रा आज आज का एक आज कारेकम स्वीचाजिय नाम से ही आम अजा जा लगा सकते हैं, इसके सब युवाव के लिए उप्रभीन पाई और आज होना, जो कि इसके सबेडर देखके हाँ अ-जो क्लाशन लेने के रिगा है, तो सबीका न माम को तहने होए कि जबी वाले और देवाले दोस आपके समाज एक होलो हैं, तो क्यों कर्शे क लेए जा जा, क्योंना ऑपके पिसर नगत सब्सक्क्राउब्स पैइस थाए इससे पहले कि बरद जी आकर अपना स्टेज ग्रहन करें और इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं मैं चाहता हूँ कि आप सब संसकार मंच के कुछ गतिवीदी को आपको बताऊं या उनके बारे में आपको कुछ दर्शित करूँ आपका सिफ पांच मिनिट लेना चाहूँगा सन 2 अक्टोबर 2000 में पुजशी सिदात मुलीजी मारासान ने एक नीव रची थी जिसका मूल उद्यश्य सिफ एक ही था कि सापताहिक समाई करें सभी युवाओं को एक साथ जोड़ें और सब मिलके एक साथ समाई करें और वो आप देख सकते हैं कि किस रूप से चल रही है फिर उसके बाद सिफ समाई में ही हम सिमित नहीं रहे गएते उसके आगे भी हमारे और बहुत से कारिक्रम होते हैं जैसे कि साल के तीन सो पैसे दिन हम अन्नादान करते हैं अन्नादान उसके अलावा जीवदेया भी होता है जिसके रूप में डॉग वेलफार के रूप में एवरी साटेड़े को हम जाके कुटों को और उनको जीवदेया के रूप में ये करते हैं उसके अलावा हर बार मेंबर्स के यहां पे जाके नौकार मंतर का जाब किया जाता है मेंबर्स के घर में समाई के बाद संडे को नौकार मंतर का जाब किया जाता है फिर वियार सेवा के रूप में गुरु बगवंत के साथ चाहे वो कहीं पे भी विराजमान हो उनको विहार करके उनको एक जगे से दूसरे जगे पे लेके जाने में भी हम पीछे नहीं रहते हैं फिर ये एक सबसे जड़ूरी या फिर इंपोर्टेंट पोग्राम रहता है हमारे मंडल के अंदर जिसमें साल में एक बार चाहे हमारे गुरु बगवन सिदात मुर्जी महरासा कहीं पे भी हो हम साल में एक बार उनके यहां पे जाते हैं जहां पे अदिवियेशन रहता है और सबी ब्रांचस में से सबी शाकाओं से सबी मेंबर उसे एक जगे पे एक अगरित होते हैं सर्दियों में कभी रात को जो रोड पे सोते हैं या फिर जिन से नहीं होता है उन लोगों को ब्लैंके डिस्टिबूशन के रूप में एक प्रोजेट किया जाता है कभी गव शाला के रूप में गव माता हूं को फिर घर्मियों में जैसे हर कोई को बहुत प्यास लगती हो उसके लिए हम लोग हमेशा जलोग पाउन का गया जाता है आजिए ह Sign sup । जहीं पे लोग महीने में हम लोग तो गंटे के लिए पहले तो जुश्स प्रोवै राकी सूर्या उप्धि के बाद सूरी हस्ते Sे पहले तक प्याउ लगाया जाता यह ब्लेड डोनेशन कैम्प जहांपे सभी मेंबर्स, सिफ मेंबर्स की लिए ही नहीं, बाकी सब लोगों के लिए भी एक कैम्प और गया था जहांपे ब्लेड डोनेशन के रूप में हेल्प ली गई ती सभी से यह विरागन, सैदा पैट में एक विरागन बैन थे, उनके लिए भी वहाँपे सभी मेंबर्स एक अगरेट होके उनको प्रोचान देने के लिए या फिर दर्म दलाली लेने के लिए सब मेंबर्स एक साथ एक अगरेट हुए थे यह हमारे लास्ट यर के प्रेजिडेंट पंकत जी नाहर पंकत जी कोठारी यह हमारासा का सवकार पेट में जो प्रवेश हुआता उनकी टीम यह हमारे मेंबर ने एक मास्क आमन की तपशया किती लोकेश्टी चलानी यहां पे उसके अलावा दोफेर के टाइम में चार मैने चौमासे के टाइम में क्विस कॉमपडिशन हो गया या कॉन बनेगा धरमपती उसी तरह के गने बहुत सारी प्रोग्राम्स और्गनाईस किये गये थे अब मैं आमंत्रित करूंगा बरत जी को कि आके अपना ग्रहन करें बरत जी के बारे में में सम्शेक में सिफ एक ही हैं में कहना चाओंगा कि आप आकर एक चार्टर अकउंटेंट के साथ के नशेयर इए संसकार मंच के सेक्रेट्री भी है अब आमन्तरित करूंगा बढ़ाजी नार को बढ़ाजे बिड़क्चा को गुट मॉन अनन गुला जादा है एक बार फिर करते हैं गुड मॉर्निंग हाँ अब लग रहा है कि हाँ यहां पर युवा बैठे हैं आपने संसकारमच की अभी गतिवीदिया देखी कि संसकारमच ना सिर्फ साप्ताइक सामाइक धर्म तक शिवित रहता है बलकि युवाओं को अनेक दूसरे प्रो लीडर्शिप कॉलिटीज आपको कहां कैसे बोलना है उन सब कॉलिटीज को भी बहार लेकर आता है वह आप देख चुके हैं कि यह प्रोग्राम जो पूरा और्ग्राइज हुआ है पूरे हमारे मेंबर्स नहीं किया है ताट मिन्स इवेंट को कैसे और्ग्नाइज करना अदद करता है बिफोर इस्टार्ट इसेशन आइ रिक्वेस्ट कि यहां पर जितने भी लोग है जितने भी पैरेंट्स यहां पर आये हैं अपने बच्चों को संसकार मंच से जोड़े अपने भाईयों को अपने दोस्तों को प्रेढ़ना थे कि इस प्रकार सवकार पेट मे जोड़ने का भी काम बहुत अच्छी तरह से करता है जब हम यहां पर संडे को आते हैं तो ऐसा लगता ही नहीं है कि हम यहां समाई करने आए हैं ऐसा लग रहा है कि काफी दिनों बाद हम अपने सारे परिवार वालों से मिलने के लिए यहां पर आए हैं 40 से 50 लोग तो कम से कम यहां रहते हैं जब एक दूसरे से बाते करते हैं उनके विचारों को सुनते हैं हम उनको बोलते हैं तो पूरे दिन की पूरे हफते की थकावट भी क्या है मिठ जाती है और जब मंडे को हम अपस आफिस पहुचते हैं तो ऐसा लगता है कि नहीं एनरजी और नहीं है कि आप सब लोग जिन्दगी में कुछ ना कुछ बनना चाहते हैं कुछ ना कुछ हासित करना चाहते हैं जोड से क्या मैं सही हूं हाँ तो आज आपने अपने जिन्दगी में उस कुछ ना कुछ हासिल करने के लिए जो पहला कदम उठाना चाहिए वो आपने उठा लिया है किसी भी चीज को हासिल करने के लिए पहला कदम होता है कि उसकी चाह appearance उसकी चाहना और आप अगर यहां पर आएं हैं तो इसका मतलब एक बात तो त्ठय है कि आपको जिन्दगी में कुछ न कुछ बनना है और आज का समय अब का समय, बहतरीन समय है कुछी काम को करने के लिए, क्योंकि जितने options आज हमारे पास मुझूद है, उतने options पहले कभी मुझूद नहीं थे, ऐसा कोई भी काम नहीं है, जो आज हम नहीं कर सकते, लेकिन तकलीव एक ही है, अब options इतने ज्यादा हो गए हैं, कि क्या करें और क यही वो दूइदा है, जो आपको अपने लक्षे तक पहुचने के लिए क्या कर रही है, बादित कर रही है, कि options इतने हो गए, मैं क्या करूं और क्या ना करूं, अगर आप इस बात में महारत हासिल कर ले, कि आपको क्या करना है, कब करना है, तो आप उन सफल लोगों से ज तो क्या हो गया, क्या हो गया, आपने वो first step है जो select कर दिया, क्योंकि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, वो तो आपको क्या option select करने पर ही पता चलेगा, ऐसे ही तो हम सुरू नहीं ही कर सकते कि बें, चलो कुछ तो कुछ करना है और कुछ तो कुछ सुरू कर दिया, ऐसे करने से आपको सफलता नहीं मिलती जिंदगी में आपको सबसे महत्वपूर्ण काम जो है उसको सबसे पहले करना है इसका मतलब जिंदगी में सबसे बड़ा पत्थर जो आपको दिखता है उसको आपको सबसे पहले तोड़ना है बड़ा पत्थर का मतलब है कि जिंदगी में जो महत्वपूर्ण काम है, आपके जीवन का, जो महत्वपूर्ण काम है, उस महत्वपूर्ण काम को आपको सबसे पहले करना है, अब ये महत्वपूर्ण काम क्या है, वो मैं नहीं बता सकता, ये आपका व्यक्तिगत है, आपको जिंदगी में सबसे महत्वपूर्ण काम को, अर्थाद जिन्दगी के सबसे बड़े पत्थर को सबसे पहले तोड़ना है अगर समझ लीजिए कि आपके पास सबसे दो बड़े पत्थर हो गए तो आप किस पत्थर को तोड़ेंगे वापस options तो आप देखिए कि कौन सा पत्थर सबसे मुश्किल है तोड़ना आप सबसे पहले उस पत्थर को तोड़िए जब आप उस पत्थर को तोड़ देते हैं तो आपके mustics में endorphins डवलप होते हैं जो आपको नई energy देते हैं आपने कभी महसूस किया है जब आपको एक काम खतम कर लेते हैं तो आपके सरीर में एक नई energy आती है यस मैंने ये काम खतम कर लिया और आप दूसरे काम को करने के लिए उत्ते जित होते हैं क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है काम चाहे छोटा भी हो लेकिन अगर आप उसको खतम कर लेते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि येस मैं कर सकता हूँ अगर मैं ये कर सकता हूँ तो एक काम और करके देखता हूँ कि क्या मैं वो कर सकता हूँ जब आप ऐसा करने लगते हैं तो एक के उपर एक एक के उपर एक बार बार लगातार आप एक के उपर एक काम करने के लिए क्या करते हैं उत्तेजित होते हैं क्योंकि जो मस्तिक्स में एंड़फिंस आपकी पहली सफलता पे आते हैं वो आपको दूसरे काम के लिए प्रेरित करते हैं और दूसरे काम की सफलता आपको तीसरे काम के लिए प्रेरित करती है तो आपको अगर आपने देख लिया कि अगर आपने दिन का सबसे महतुपूर काम आपने उस दिन सबसे पहले कर लिया तो आप सोचिए कि आपके सरीर में उस दिन कितनी उर्जा, कितनी एनरजी, कितनी हैपिनस जनरेट होगी जो आपको पूरे दिन क्या है आपके हिंजन को चलाते रहेगी आपने ये बात, इस बात पर सब लोग सहमत है कि जब आप कोई काम को सफल तरीके से निप्टा देते हैं काम चाहे कितना भी छोटा हो अगर वो आपने निप्टा दिया तो आप उस दिन जब जाएंगे तो आप ऐसे आफिस में जाएंगे अगर किस आफिस में अगर आफिस की बात करें अगर आपने आफिस में काम जो प्रोजेक्ट दिया था और खतम हो गया है तो खतम होने के बाद जब प्रोजेक्ट आफिस में जाएंगे तो आपके पाउं की आवाज आएगी और इतने फूर्ती के साथ आफिस में जाएंगे, ये सिर्फ आफिस में नहीं, घर में भी अगर बहुए हैं, तो अगर सास कई बाहर गई है और उन्हें उन्हें कुछ काम दिया, अगर वो काम को सुचारू रूप से खतम करके आराम से बैठ जाए, तो उनके बैठने का तरी प्राने में क्या करेगी? मदद करेगी, helpful रहेगी, तो आपको क्या करना है? आपको क्या करना है? सबसे बड़ा पत्तर सबसे पहले तोड़ना है, क्या करना है? जोर से, सबसे बड़ा पत्तर और सबसे बड़ा पत्तर कौन सा है? उस दिन का सबसे बड़ा काम ही आपका सबस के देखिए अगर वो काम कर लिया जो आपके लिए सबसे मुस्किल है तो बाकी सब काम तो क्या है आसानी से हो जाएंगे तो उसके लिए तो आपको महनत भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपने उस काम के लिए महनत की जो सबसे मुस्किल था और आपने उसको ख आई नहीं सकता, जब मुस्किल काम पहले करते हैं, तो दिन के सुरुवात में आपके पास खूब एनर्जी रहती है, जब आप मुस्किम काम को अंत तक टाल देते हैं, टाल मटोल कर देते हैं, तब क्या होता है, आपने काफी काम कर लिये हैं, अब जब मुस्किल काम करने का समय आया, तो आप ठक चुके हैं, तो उस काम को आप खतम नहीं कर सकते हैं, अगर आप उस काम को खतम नहीं कर सकते हैं, तो आपको लगता है, कि यार मैं तो जिन्दगी में कुछ कर ही नहीं सकता, लेकिन वास्त्विक बात ये नहीं है कि आप जिन्दगी में कुछ कर नहीं सकते वास्त्विकता ये है कि आपने उस चीज को गलत ताइम पे शुरू किया क्या किया गलत ताइम पे शुरू किया तो सबसे पहले सबसे पहला नियम क्या रहेगा कि सुभे उठते ही मैं सबसे बड़ा पत्थर तोडूंगा क्या करेंगे सबसे बड़ा पत्थर जोड से सबसे बड़ा पत्थर अगर आपके पास दो बड़े पत्थर हैं तो आप क्या करोगे जो पत्थर सबसे मुश्किल है उस पत्थर को क्या करेंगे तोडेंगे बात सीधी है बात साफ है मैं यहाँ पर आप लोगों को कुछ नया मोटिवेशनल या ऐसा कुछ बताने के लिए नहीं आया हूँ कि जिसको सुने और लगे कि यार बीके आया था उन्होंने क्या बात की क्या बोले लेकिन अगर बाजुवाला पूछ ले कि क्या बोला नहीं पता लेकिन जो भी बोला बहुत अच्छा बोला क्या यह नहीं पता कि क्या बोला लेकिन जो भी बोला अच्छा बोला तो उस बात क क्या है उस वात का क्या है कोई महत्व ही नहीं है क्योंकि आपको उससे motivation और inspiration नहीं मिला वरबात उस समय तक सिमित रही मेरे यहां आने का मक्षद है कि आपके अंदर की उस काभिलियत को बाहर निकालना जो आपको पता है कि आपके पास है लेकिन किसी कारण वस उसके उपर कोई आवरन आ चुका है उसके उपर कोई कवर आ गया है मेरा काम रामायन के उस पात्र जामवंत का है कि जो हनुमान के अंदर छुपी हुई capacities को बहार निकाले और उसे क्या करे बताए कि आपका आपकी वास्त्रिक सक्तिया क्या है आप वाक्वी में जिन्दगी में कर क्या सकते हैं और कर क्या रहे हैं तो यह session जो है वो पूरा का प इसका है आत्में चिंतन का session है कि हम क्या कर रहे हैं हमको क्या करना है मैं क्या गलत कर रहा हूं और मुझे क्या सही करना चाहिए प्रोग्राम को सुरू करने से पहले आप ध्यान रखिए कि आपके पास zero-based thinking होनी चाहिए क्या होनी चाहिए zero-based thinking मतलब सुन्य सोच आज तक आप जो भी काम कर रहे हैं वह क्यों कर रहे हैं क्योंकि आप इतने टाइम से करते आ रहे हैं आप कोई भी काम कर रहे हैं, मैं तो यह 10-15 साल से कर रहा हूँ, इसके लिए मैं कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ वो, नहीं पता, लेकिन 10-15 साल से कर रहा हूँ, इसके लिए क्या है, कि मैं वो आज भी कर रहा हूँ, सुन्य बेस्ट, सुन्य बेस्ट, that is, zero-based thinking का मतलब है, कि आज आप व्यक्तिगत वर्तमान परिस्तिती में आपको डाल कर देखिए आज के ज्यान को बटोर कर देखिए और आज निर्ने लीजिए कि आप वो जो काम कर रहे थे आज वर्तमान में वर्तमान ज्यान के साथ क्या हुए काम आप सुरू करते क्या सवाल करना है छोटा बड़ा जो भी काम कर रहे हैं, वर्तमान ग्यान को ध्यान में रखते वे सोचिए, कि अगर वो काम आपको आज सुरू करना होता, तो वो आप सुरू करते क्या, क्या सोचना है, जो भी काम कर रहे हैं, काम छोटा बड़ा कुछ भी होगा, सेशन में आगे जैसे जैसे जाएंगे इस zero-based thinking को हम और आगे लेके जाएंगे लेकिन zero-based thinking क्या है? क्या है? अगर आप कोई काम कर रहे हैं और इतने लंबे समय से कर रहे हैं तो उसे वरतमान ज्यान के वरतमान समय के आदार पर सोचिए की अगर वह काम आपको आज शुरू करना होता तो क्या आप वह का काम सुरू करते, अगर करते तो करते रहिए, जो आप अभी कर रहे हैं उसे करते रहिए, अगर उसे आज सुरू नहीं करते तो बंद कर दीजिए, और अगर आज सुरू नहीं करते तो आज बंद कर दीजिए, तो सबसे पहले हो गया, इन सब को काम करने में एक आता है, क्या क्या है कि जब भी कोई संग समाज की मीटिंग होती है, और्गनाइजेशन की कंपनी की मीटिंग होती है, खूब बाते होती है, दस, पंदरा, एक के उपर, एक के उपर मीटिंग होती है, सब मीटिंग में क्या है, ये करेंगे, वो करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, लेकिन क्या है करते नहीं है क्या करते हैं बाते बड़ी बड़ी करते बाते और खाते वड़ा पाओ मतलब बाते तो इतनी करेंगे लेकिन उसको एक्जिक्यूशन करने में क्या कर देते हैं तो आप कोई भी काम करने में उसका अगर आपका रीजन और फैलियर है तो एक चीत जान रखना है कि जो भी करना है उसको बस एक्जिक्यूट करना है क्या करना है जो भी हम डिसाइड करेंगे उसको एक्जिक्यूट करना है कैसे करना है एक अच्छी लट डाल दें कि सबसे महत्वपूर्न काम सुरू करने की आदत डालनाँ अभी हमने सबसे पहले चाहिए सबसे बड़ा पद्द ढोलना है उस पद्द को तोडने की आपको अगर आपको कोई नया सा काम करने के लिए बोले तो आपको थोड़ी मुस्किल होती होगी, होती है, सबको होगी, लेकिन वही काम बले ही कितना ही मुस्किल हो, लेकिन आप अगर हर रोज कर रहे हैं तो उसमें आपको मज़ा आ रहा है, मेरे लिए सुबह उठना बहुत ही मु अगर मैं किसी को उसकी आदत के विपरुत कुछ बोलूँगा, विपरित कुछ बोलूँगा, तो क्या है उसको अच्छा नहीं लगेगा, उसको उसमें तकलीफ होगी, तो अपने को जो सबसे बड़ा पत्थर तोड़ने की, उसको क्या करना है अपने को? आदत डालनी है, मतलब आपको ऐसा लगेगा कि यह कोई काम है क्या? होता है आपके साथ? कभी-कभी आपको बोलता है कि यह काम करना है, तो आप बोलते हो यह वा काम मिर को क्यो बोला? मैं तो इससे बड़े-बड़े काम कर चुका हूँ, यह काम मुझे क्यो बोला? यह कब आता है? तब रोज बार बार लगातार बड़े काम, महत्वपूर्ण काम, मुश्किल काम करते जा रहे हैं, तो आसान काम आपको मुश्किल लगेंगे, मुश्किल क्यों लगेंगे क्योंकि वो आपकी आदत नहीं है बात समझ में आ रही है बात की गेराई पर जाना शब्दों को पकड़ के मत रहना शब्दों को पकड़ के मत रहना बात के अंदर की गेराई को जाना क्योंकि अक्षर और असर में थोड़ा फरक होता है अक्षर दिखता है उस समय के लिए रहता है लेकिन असर है जो आपके साथ चलता है अक्षर आप हो सकता है भूल जाओ लेकिन आपने वो कान ही तो सुनी ही होगी किसी को राम राम कहने के लिए बोलते हैं माला फेरने के लिए बोलते है लेकिन वो मरा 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 सुरू कर देता है लेकिन फिर भी उसे भगवान मिल जाते है क्योंकि यहां बात अक्षर की नहीं है बात शब्दों की नहीं है कि उसने राम बोला या मरा बोला उसने किस भावना के साथ किस इमोशन के साथ किस फीलिंग क साथ वो काम किया वह महत्वपून रखता है आप सब सहमत है बात से तो शब्दों पर नहीं उसके अंदर आपको चिंतन करना है कि हाँ ये बात सही है और क्या मैं ये कर रहा हूं और मुझे इसको करना चाहिए या नहीं चाहिए अपनी कलपना उस रूप में करें कि जहसा आप बंना चाहते हैं आप जब भी सोचे आप ऐसा जो आप बंना चाहते हैं वो आप सोचे कि वै आज है आपके साहरे हुए एसा हुआ है कि आपके अंजान गुरूप में जाते हो या जैसे लेडी समझ नीजिए अंजान गुरूप में कहीं जा रहे हो इची सी एक दम साड़ी पैन पैन के रokी है अची डampa पैन के रखिए तो आप जब जाओगे तो आप ऐसे मतलब आपकी चाल में अपकी फरक रहेगा आपने कभी महतूस किया है यह आपने कभी महसूस किया है कि जब आप अंजान गूप में जाते हो नए कपड़े पैन लिये और आपको आपके निमांग मैं फीट रहता है कि यार अंजानों के साथ जा रहा हूं, मुझे इंप्रेशन डालना है, कि मैं ऐसा अब्यक्ति हूं, और उसके बाद आप हर्वा हरकत करेंगे, जो आपके उस इंप्रेशन को अप्रूव करती है, कैसा भी गुदा है आपके साथ इसाथ इसा, क्या होता है, कि वहाँ जा रहा कि मैं कितना अच्छा और या मैं उस रूप का प्रतिरूप हूँ, कभी आपके साथ इसा हुआ है, यह क्यों होता है, कि आप अपनी कलपना में जो सोचते हैं, वो उसे प्रोजेक्ट करने की कोशिश करते हैं, और अगर आप हर बार सोचेंगे, अपनी कलपना करेंगे, कि म मैं ऐसा हूँ, या मुझे ऐसा बनना है, फिचर में, आपको जो भी फूचर में बनना है, अगर आपको उसकी कलपना बार-बार करते रहेंहें, तो आप जहां भी जाएंगे, उस कलपना को, वहां जिवित करने की कोशिश करेंगे, यह आपको आपके अंदर से जान भूछ भी वैसा ही रहेगा तो आपको क्या करना है यह ध्यान रखना है कि आप जो कल्पना कर रहे हैं उसे बार बार करते रहना चाहिए अगर बार बार दोराते रहेंगे अभ्यास करते रहेंगे तो वह आपकी क्या बन जाएगी habit बन जाएगी और हमने अभी क्या बात की जब कोई चीज आपकी habit बन जाती है तो वह चीज करने में आपको क्या आता है तो आपको एक चीज तो नोट करनी है आपको जो भी करना है क्या करना है बार बार लगातार रिपीट करेंगे आपको जो भी करना है क्या करना है बार बार जो भी करना है जोड से मुझे क्यों आप पीछे से आवाज नहीं आ रही है आपको जो भी करना है क्या करना है बार बार पीछे से आवाज नहीं है बार बार लगातार हां तो अगर आप उसको बार बार लगातार करेंगे तो आपको उसको काम में करने मे किया आएगा मज़धा आएगा दावत की मेच सजाने का मतलब क्या होता है दुनिया में सिर्फ 3% लोग ही ऐसे हैं जो अपने से जादा काबिल अपने से जादा एजूकेटेड लोगों से भी 3 से 5 गुना अच्छा रिजल्ट दे पाते हैं तीन परसेंट लोग ही ऐसे हैं, बात को समझें, तीन परसेंट लोग ही ऐसे हैं, जो अपने से ज्यादा एजुकेटेड, अपने से ज्यादा काबिल लोगों से भी ज्यादा रिजल्ट दे पाते हैं, क्या कभी आपने सोचा है कि यसा क्यों होता है, बोलते हैं, देखा उस उ कभी reason सोचा है कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों अपने से ज्यादा कबिल मतलब अपने से कम कबिल अपने से कम एजुकेटड ज्यादा अपने से सक्सेज पा लेता है और हम इतना educated, इतना काबिल होने के बावजूद भी उस success को नहीं achieve कर पाते हैं, कभी इसका reason सोचा है, सोचा है, कभी भी आपने इसका reason सोचा है, आज सोचे, ऐसा क्यों हो रहा है, इसका reason simple है कि उस आदमी को अपना लक्ष पता है कि उसे क्या करना है और उस लक्ष के लिए वो दोड़ रहा है, क्या आपको वो पता है? उस आदमी को पता है कि उसे ये काम करना है, उसे ये हासिल करना है, फिर चाहे जो कुछ भी हो जाए, मुझे तो वह हासिल करना ही है, ये लक्ष उस आदमी के पास रहता है, जो हमारे पास नहीं रहता, इस कारण हम भटकते रह लेकिन हमें समय को वेस्ट नहीं करना है, क्या करना है, इन्वेस्ट करना है, जोर से हमें समय को क्या नहीं करना है, समय को क्या नहीं करना है, और समय को क्या करना है, इन्वेस्ट करना है, तो उन लोगों की सक्सेस के पीछे, साथ, साथ स्टेप से, कितने स्टेप से, अगर उ जाएगा अगर आपने साथ में से एक भी step को implement कर दिया तो आपका current result क्या हो जाएगा दूगुना हो जाएगा तो सबसे पहला step किया है सबसे पहला step जानने से पहले सब के पास note note pad और pen दिया है सब को सब उसको handy कर ले handy कर ले मतलब सब उसको निकाल के रख ले फिर बाद में उसको ढूड़ना करना नहीं pen और paper हाथ में निकाल के रख ले आपके सामने तो उस 3% की स्रेणी में जाने के लिए आपको साथ step implement करने कितने और उसमें से अगर एक भी हमने implement कर दिया तो हमारा result क्या हो जाएगा दूगुना तो उसमें पहला step क्या है पहला step क्या है सबस्त रूप से तय कर लें कि आप चाहते क्या हैं क्या करना है सबस्त रूप से तय कर लें कि आप चाहते क्या हैं एक छोटी सी एक्सेसाइज करेंगे उसके बाद स्टेप को लेके जाएंगे सब लोग अपनी आखें बंद कर लें सब लोग अपनी आँखें बंद कर लो आईस क्लोज आशी स्थोड़ा जल्दी करो सब लोग अपनी आँखें बंद कर ले आँखें बंद करके सोचें कि आपको जिंदगी में बनना क्या है आपका जिन्दगी में लक्षे क्या है वे लक्षे आपका अगले एक साल का होना चाहिए एक साल बाद आप अपने आपको किस रूप में देखना चाहते हैं या क्या हासिल करना चाहते हैं एक साल में सोचें ये कुछ भी हो सकता है आपके जिंद्गी की छोटी से छोटी चीज भी हो सकती है यह हो सकता है कि कोई मेला अपना वजन कम करना चाहती है वह आपका अगले एक साल का लक्षे हो सकता है हो सकता है कि आपको कोई नई कार खरीदनी है जो एक साल के अंदर खरीदनी है आपका लक्ष हो सकता है कि कार खरिदनी है लक्ष जो भी है सोचे कि आपको एक साल में आपको क्या चाहिए क्या रिजल्ट्स आपको एक साल में चाहिए लक्ष निर्दारित करें सोचे कि एक साल बाद आप अपने आप में क्या बदलाव देखना चाहते हैं या एक साल बाद आप क्या हासिल करना चाहते हैं सिर्फ 30 सेकंड्स है आराम से सोचिए लेकिन 30 सेकंड्स में सोचिए धीरे धीरे आंख खोल कर जो भी लक्षे आपने निर्धारित किया है उसे अपने पेपर पर लिख दीजिए जो भी लक्षे आपने निर्धारित किया कि एक साल में मुझे ये करना है उसे आप पेपर पे नोट कर लीजिए एक साल बाद आप क्या हसिल करना चाहते हैं पेपर पे नोट कर दीजिए एक शब्द में नोट कीजिए कार, एक लाइन में नोट कीजिए कि मुझे वजन कम करना है, आपको जो भी आपने लक्ष निर्दारित किया है उसे नोट कर लीजिए जिन्दगी में लक्ष निर्दारित करना सफलता की सबसे पहला स्टेफ है, सबसे पहला स्टेफ क्या है, लक्ष निर्दारित करना क्योंकि जब तक अपने पास clarity नहीं है कि अपने को करना क्या है, तो हम आगे करेंगे भी क्या, तो काम को सुरू करने से पहले लक्ष निर्दारित हो जाना चाहिए, clarity of thoughts, जैसे कि अगर सफलता की सीड़ी पे सरपड चड़ना है, तो आपको ये निर्दारित करना होगा, कि वह सीड़ी सही इमारत से ठीकी है, अगर वह इमारत गलत है, तो क्या है, सीड़ी क्या हो जाए इसका मतलब अगर आपकी clarity नहीं है, वह इमारत आपकी clarity है, आपका लक्ष है, अगर वह सही नहीं है, तो आप क्या है, कि आप कितने भी activities, कितने भी step आगे चलो, क्या नहीं होगा, results, आप अपने लक्ष तक नहीं पहुच पाएंगे, तो जैसे कि सबसे ज़्यादा जरूर काम को सही करना है, क्या करना है, इसी सोच को अपने को बदलना है, क्या करना है, इसी सोच को अपने को बदलना है, हमको काम को सही नहीं करना है, हमको सही काम करना है, क्या करना है, चोटा सा example, आप गाड़ी में जा रहे हैं, आप गाड़ी में जा रहे हैं, ड्राइवर जादरीन चला रहा है, एक गंटे बाद आप पहुच गए, आपको पता चला, आप ECR की जगे OMR पहुच गए, उसने गाड़ी को बहुत अच्छी तरिसके से चलाया, बहुत सही तरीके से चलाया, लेकिन वो गलत जगे पर पहुच गया, तो ये सही तरीके से किया हुच गया तो ये बताओ कि इसमें से सफल कौन, वह आदमी जो सही तरीके से काम कर रहा है, या वह आदमी जो सही काम कर रहा है, सफल कौन, जो सही काम कर रहा है, वही सफल है, क्योंकि तरीका बदल सकता है, लेकिन लक्ष वही रहना चाहिए, तरीका अपने आप पर निर्बर करता है कि वह सही है या नहीं है मेरे लिए एक तरीका सही है आपके लिए वह तरीका गलत हो सकता है लेकिन लक्ष क्या है तरीका आपने आप पर निर्बर करता है लेकिन लक्ष है जो क्या है वो रिजिड रहना चाहिए अगर आपने लक्ष में फेर बदल कर दी तो क्या है फिर क्या जिन्दकी की नाव डावडोल होने लग जाएगी तो सबसे फर्स टेप है क्या है और आज हम इस स्टेप को सुरू करने वाले हैं कि हम आज अपने लक्षे को क्या करने वाले हैं निर्दारित करने वाले हैं कि यही मेरा लक्षे है और अगले एक साल तक मैं जो करूंगा वैं इस लक्षे को हासिल करने के लिए रहेगा तो सबसे पहला लक्षे, सबसे पहला स्टप क्या हो गया? लक्षे निर्दारित करो कि आपको करना क्या है? और फिर दूसरा स्टप क्या है? इसे लिख लो, कहा लिखना है? कागच पर लिखना है, वो भी हमने कर लिया तो उसे मूरत, अगर उसे लिखोगे, तो उसे क्या है कि उसे आप बार बार देख सकते हो, उसे फील कर सकते हो, पेपर को टुछ करकर आप तो यह मेरा लक्ष है,.. तो आपको उस लक्षे को इछा नहीं, लक्षे बनाना है ! आपकी जो भी धारना आज आपने पेपर पे लिखी उसको लक्षय बनाना है ना कि इушка क्योंकि लक्षय के बिचे एक फोर्स होती है उसे कंप्लीट करने की लेकि इच्छा के पीछे कोई फॉर्स नहीं होती क्योंकि इच्छा तो क्या होती है बदलती रहती है, ये देखा तो ये इच्छा हुई, वो देखा तो वो इच्छा हुई, लेकिन लक्षे हमेसा क्या रहता है, सटीक रहता है, एक रहता है, तो दूसरा स्टेप क्या है, उसे कागच पर लिख ले, जो भी है उसे कागच पर लिख ले, जैसे जैसे आपको उसे कागच पर लिख ले, तो दूसरा step क्या हो गया है, उसे कागच पर लिख ले, अब तीसरा क्या है, लक्षे की समय सीमा को ते करें, क्या करना है, डेड्लाइन, कि मुझे वो कब अच्छीव करना है, मैंने सोचा कि मेरा वजन कम करना है, लेकिन कब करना है, क्या करना है, मैं क्या देखूंगा, जो लक्षे की समय सिमा नहीं होती, लक्षे ना कभी सुरू होता है, ना कभी खत्म होता है, अगर मैं आपको बोलू, कि आपको संसकारमंच वाले तीन दिन के लिए ट्रिप पे लेके जा रहे हैं, कहा लेके जा रहे हैं, गुमाने के लिए, पूरा का खर्चा, संसकारमंच का है, आपको तीन दिन के ट्रिप पे लेके जा रहे हैं, अब आप क्या करोगे नेक्स्ट, क्या करोगे आप, हाँ, क्या करोगे, क्या करोगे उसमें, वो तर संसकारमंच, हाँ, तो क्या करोगे, अगर मैंने आपको यह नहीं बताया कि आपको कम जाना है तो आप कब तक करो गे आप आप 6 महीने तक क्त चाहए प्रमेश प्रतर हो गे है है क्या यह यह आज सेंग पना के रख लेंगे टेको गल जाना है या कब जाना है नहीं पता, तो कितनी बार shaving करोगे आप, क्या करोगे, आपको कपड़े निकलने की ये पांच कपड़े मेरे को पैन के जाना है, लेकिन मैंने तारीक नहीं बोली, छे महीने निकल गए, क्या करोगे उन कपड़ोगा, क्या करोगे, जब तक लक्षे की समय सीमा नहीं रहती तब तक आपका किया गया हर कारिय व्यर्थ है जब आप लक्षे की समय सीमा ते कर लेते हैं तो आपको पता रहता है कि आपको उस काम को उस समय के अंदर करना है और आपने कभी देखा है प्रेशर में आप जादे ही काम करते हैं जब आपको पता रहती है कि समय सी बात सही है? तो तीसरा step क्या है? आपको लक्षे की समय सीमा को निर्दारित करना है. आपने जो भी समय सीमा को निर्दारित किये चाहे वह एक साल है, छे महीने हैं, उसके बाद उसके सब डेडलाइन्स को डिसाइड करो. क्या करना है? सब डेडलाइन्स. उस समय सीमा को कालख कि अगर आपको के सब्सक्राइब कर कि नियुक्त, अगर एपको जैसे कोई भी एक किताब पठनी है, तो एक ऐस साल में मुझे यह एक किताब पढ़नी है, तो देखो भीतीम महीने में किताब का कम से कम 1,4 तो पढ़ा जाना चाहिए, तो 3 महीने बाद देखो कि आपने वन फॉर्थ पढ़ लिया क्या ऐसा तो है नहीं कि 365 दिन आप बेठोगे और सब काम अपने आप हो जाएंगे ऐसा हो सकता है आपको किताब पढ़नी है और 365 दिन बेठोगे और बोलोगे हाँ पढ़ ली और खतम टार्गेट क्या ये पॉसिबल है अगर आप ऐसा करोगे तो आप उसको टाल मटोल की आदत आजाएगी क्या करोगे टाल मटोल यार एक काम करते हैं एक दिन और पोस्पोन कर लेता हूं कल पढ़ लूँगा पूरी किताब पढ़नी है ना फ्री जिस दिन रहूँगा उस दिन पढ़ूँगा मुझे एक बात ब पात तो आसान है कि डेडलाइन को क्या करना है सब डेडलाइन में डिवाइड करना है और देखना है कि उसको उसका रिजल्ट उस डेडलाइन के अंदर भी आ रहा है क्या तो तीसरा स्टेप क्या हो गया समय सिमा निर्दारित करें क्या करना है समय सिमा निर्दारित करें च 13 step 4 step देखिए उसमें से सबसे important step यह है कि आपको इस लक्षे को वर काम करने हैं उससे क्या करना है उससे क्या है उसकी अक live लिश्ट बनानी ए तो एक भार फिर सब लोग अपनी अखे बंध बंध कर लो सब लोग अपनी आखे बंध कर लो सोचे आपने अभी जो नोट पेड में आपने जो अभी कागज पर अपना लक्षे लिखा उस सटीक लक्षे को अगर आपको हासिल करना है उस लक्षे तक पहुँचना है तो आपको अगले साल इस पूरे साल में क्या-क्या काम करने होंगे आप क्या काम करेंगे जिससे आप उस लक्षे को हासिल कर सकते हैं काम कुछ भी हो सकता है अगर आपका लक्षे किसी किताब को पढ़ना है तो देखो कि मुझे किताब के छोटे-छोटे पन्नों को डिवाइड करके पढ़ना है अगर आपका लक्षे है कार खरिदना तो देखो कि हर तीन महीने में मुझे क्या करना है इतने पैसे तो जमा करने ही है कि मैं एक साल बाद कार खरिद सकूँ लक्षे चोबी हो, चाए घर बनाना, अच्छा स्पीकर बनना, अच्छा वक्ता बनना, अच्छा लेकक बनना, अच्छा विवसाही बनना, अपने धंदे को एक्सपैंड करना, जो भी है नई ब्रांचेस खोलना, लक्षे जो भी आपने लिखा हो, देखो उस लक्षे तक पह जाएंगे दीरे दीरे आँखें खोल कर आपने जो भी लिस्ट बनाई है टेक यो ओन टाइम और तबियत से उनको लिखिए लिखिए दीरे दीरे आँखें खोल कर क्या काम करने से आपको वह लक्ष मिल जाएगा वह पेपर पर लिखिए यह बहुत ही इंपोर्टन्ट है सबस लक्ष को पा सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच कितने भी पॉइंट स हो सकते हैं कि यह काम करने से मुझे लक्ष मिलेगा या दो, तीन, जितने भी पॉइंट से सब लिख लो, यह सबसे इंपोर्टन्ट है मैं इसको इसके दोरा रहा हूँ क्योंकि यह वाकई में important है यही वो है यही वो चीज है जो आज आज आपको घर लेकर जानी है अब आपकी सुची बन चुकी है क्या हो चुकी है लिस्ट प्रिपेर हो चुकी है अब आपको क्या करना है next step next step क्या है next step क्या है सुची को योजना बद रूप दे मतलब planning करें आपने लक्षे दिर्दारित कर लिया लक्षे को कागच में लिख लिया लक्षे की समय से माते कर ली लक्षे को पहुँचने के लिए क्या क्या काम करने है वो भी लिख लिए अब अपने को क्या करनी है planning करनी है कि इस लक्षे को कैसे हासिल किया जा सकता है जो भी हमने सुची में काम किये है उन काम को क्या करना है कैसे करना है planning में किये गए 10-15 मिनट आपके 2-3 गंटे दिन में बचा सकते हैं अगर आप सिर्फ 10-15 मिनट planning करें दिन में तो planning में किये गए 10 से 15 मिनट आपके दिन में 5 से 6 नहीं तो कम से कम 102 गंटे तो बचाई देंगे क्योंकि उससे आपको पता चलता है कि क्या काम करना है और क्या नहीं करना है वर्ना क्या है कि बिना मकसद के गारी क्या है चलती ही रहती है और यह सबसे महत्वपून है यह अगला सुची बनाने के बाद सबसे महत्वपून क्या है प्लानिंग करना ही अगर आप बिल्डिंग बनाते हैं तो क्या करते हैं लेबर्स चले जाते हैं सब साइट पे चलो बिल्डिंग बनाओ क्या करते हैं सब लेबर्स क 1000 के 1000 को एक यजगे पर छोड़ दिया चलो conflict हुए तो क्या होगा धो क्या होगा बीदिन्ग बनेगीं बीलडिन्ग बनाने से पहले, एक माईने पहले ही उसकी planning हो जाती है उसकी design architecture इसकी design बना देता है कि इस building की new कैसे रहेगी और यह building का-कार क्या रहेगा ये building कैसे खड़ी होगी, कब क्या step लेना है, पहला step foundation है, तो foundation रहेगा, ऐसे नहीं है कि पहले की उपर की मंजिल बन गई और फिर नीचे foundation, तो planning में आपको ये शामिल करना है, कि जो काम आपको सबसे पहले करना है, उसको सबसे पहले ही करना है, फिर list में ये नहीं देखें, क कि आज time कम है, दूसरा काम आसान है, तो एक काम करते हैं, पहले दूसरा काम कर लेते हैं, ये लालच है, इस लालच से बचें, कि मैं आसान काम को पहले कर लूँ, और फिर में उस मुझकिल काम में जाओंगा और उसको सबसे बाद में निप्ता दूँगा, क्योंकि इस session का नियम क्या था, पहला नियम क्या था, सबसे महत्वपुर्ण, सबसे important काम, सबसे पहले करना है, तो planning में भी जब आप planning बनाओ, तो उस सुची को व्यवस्तित रूप से, क्या करो, एक structure दो, कि ये काम सबसे पहले करूँगा, ये काम उसके बाद करूँगा, ये काम उसके प्लानिंग, प्लानिंग के बाद च्छटा कदम है, अपनी योजना पर तत्काल, एग्जीकूशन. आपने प्लान बना लिया, लेकिन एग्जीकूट नहीं किया, तो ऐसे प्लान का क्या फाइदा? तो, प्लान को क्या करना है? एग्जीकूट करना है कुछ भी करो छोटा सा भी करो लेकिन हाथ तो हाथ कर दो काम को सुरू कर दो दीरे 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 एक से एक कडिया जुलती जाएगी एक से कडिया जुलती जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि वो काम क्या हो गया कब खतम हो गया लेकिन उसको क्या करना अपने तो आज ही ये आपको extra efforts ढलने है, ordinary और extraordinary में difference कितने का है, सिर्फ वो एक extra का ही difference है, जो ordinary और extraordinary को extra ordinary बना देता है, 99 degree तक पानी क्या रएटा है, पानी रेता है, जब आप पानी को 99 degree तक गरम करते है तो तो पानी रेता है, लेकिन अगर उसे गया फ़ान्ग करते तो फानी बन जएता आा बड़ से घख एक बड़ एक बड़ी सी रेहल के इंजन को आगे चलाने की ताकत रखता है सिर्फ वे एक इक्ट्रा परसंटेज क्या ενने उत मुझे इक ट्राफ टारिगा को अगरिन कर दे त趣 क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बाकी के 6 steps, successful, हम पहुँच जाएगे, साथवे step में, कि हर दिन कुछ ना कुछ करें, संकल्प करें कि मुझे कुछ करना ही है, और वही करना है, जो मेरा वो जो लक्ष लिखा है, उस लक्षे की direction, उस लक्षे की दिशा की और, क्या करें जाओ, अगर हम लक्षे को लिक देते हैं, हमने point number 2 में क्या किया? हमने point number 2 में क्या किया? लक्षे को कागज पर लिखा जब हम लक्षे को लिख देते हैं तो हमको टाल मटोल छोडने की आदत चली जाती है जब मुझे पेपर में पता है कि मुझे यही काम करना है तो मुझे यही काम करना है जब यह पेपर पर नहीं लिखा हुआ है तो मैं सोचूंगा कि चलो कल करते हैं, अच्छा ये क्या, ये बाद में कर लेंगे, चलो अभी ये करते हैं, अभी वह करते हैं, तो आपको ये टाल मटोल, प्रोकेस्टिनेट करने की आपकी आदत आ जाती है, और यही जब आप कागश में लिख देते हैं, तो अपके अंदर सबसे पहले वह काम करें, जिससे आप सबसे महत्वपून लक्षे को क्या कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं, अब आपको डाइरेक्शन मिल गया है कि आपको करना क्या है, आपको साथ स्टेब भी आ गया है, लक्षे लिख दिया, लक्षे का क्या कर लिख दिया, समय सिमा ते हो हमने list बना दी कि क्या-क्या काम करना है, planning भी कर ली, execution हो जाएगा, अब उसको बार बार आपको review करना है, हर रोज review करना है, कुछ भी नई चीजे जुड़े, उसे सुची में add करते जाएए, अगर नया लक्ष जुड़ जाए, तो उसे भी अलग से लिखिये, उसकी कार्यकार करना है, आपकी जिंदगी में आपको, सलो ठीक है, skip this, हाँ, आपको क्या करना है, आपको, अगर आप जिंदगी में सोने से पहले, दस मिनट पहले, अगर आप लिस्ट बना लें, कि आपको अगले दिन क्या करना है, क्या करना है, सोने से पहले, दस बीच पहले, अगर आप लिस्ट बना दें कि अगले दिन क्या करना है, तो उससे क्या होगा, आप अगले दिन आपका जो सेड्यूल है, वो एकदम सही तरीके से चलेगा, इसको चलो एक एकस्प्रिमेंट से देखते हैं, कोई भी दो वॉलेंटियर आजाओ, जो समाइक में नहीं है, कोई भी दो वॉ को बाहर करना है, सुरू हजाओ, एक मिट, हाथ में रखो उसको भी खोलने दो, एक साथ करेंगे, सीधा कर लो देखके निकलना है, बिना देखके नहीं, मैजिक नगाना है, ठीक, थेक रुको, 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 सुरू करने दो, इनको बाट जल्दी है, अंदर जो चार होते हैं चार हो निकाल दिये आप से 30 सेकंड पहले आप से 30 सेकंड पहले इस एक्सेस को एक बार फिर दो रहते हैं यह मुझे दे दो दे दो मुझे दे दो सुरू हो जाओ है है चार है दास में चार होते हैं चार होते हैं चार किंग आप जा सकते हो आपने क्या देखा इसने चारो किंग फटाक से निकाल दिये क्या कर दिये और इसे पता भी नहीं था कि किंग है या नहीं है जब कि तास हाथ में हैं फिर भी दोनों बार उसे तकलीफ हुई क्यों जब मैने इनको कार्ट दिये तो वे कार्ट और नहीं थे दो तीन चार पांच छे साथ आट नो refuse q q qi s जब मैने इनको कार्ट दिये वे सारे कार्ट क्या थे manifest sport अभाप कह आ एं नहीं थे जब आप और आज़नाईज दे हो तो आपको पता है कि आपको क्या कर करना है फटक से उस जगे पर जाएंगे उस काम को कर देंगे जब आप अन-अ-उल्गनाईज रहेंगे तो पहली बात आपको पता भी नहीं रहएगा कि क्या करना है उसको तो पता भी ней था कि उसमें इसको कितने बादशाह है भी या नहीं, जबकि थे, तो उनको पता नहीं रहेगा, तो कहने का मतलब है अपने आपको क्या करना है? और्गनाईज करना है आप रात को सोने से 10 मिनट पहले इससे आपके काफी समय बचेंगे सिर्फ 10 मिनट अगर आप उसमें और्गनाईज करने में लोगे तो आप इसको कितनी भी बार रिपीट करो इस एक्सेसाइस को आपको उतना ही समय लगेगा जब आप बनानी है कि आपको क्या-क्या काम करना है और निजारित कर लें कि आप उस दिन वही काम करेंगे लिस्ट के बार का कोई भी काम लिस्ट के बाद का बार का कोई भी अगर आपने ऐसे कर लिया तो आप देखिए कि आपकी Efficiency और productivity कितनी बढ़ जाती है ये वाकई में असरदार होता है जब आप सब काम की लिस्ट बना लेते हैं और उसके बाद काम करने जाते हैं तो काम फटा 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 होते रहते हैं एक के बाद एक होते रहते हैं क्योंकि आपको यह नहीं सोचना है कि करना क्या है अगला काम आपके लिए तैयार है और यही भी वह चीज है जो आपको दूसरों से आगे रखेगी, आपने देखा, फटक से चारों निकल के दे दिये, सोचा, है भी या नहीं, Confidence आता इतसे, जब आप Organize रहते हैं, तो आपको क्या आता है, Confidence आता है, अगर उस तेरावी जगे पर और वह King का पता नहीं है, तो आप आसानी से बोल सकते हैं, नहीं है, क्योंकि आप Organize है, उस जगे पर पता रहना चाहिए, इसका मतलब नहीं है लेकिन यहा था लेकिन फिर भी पता नहीं था कि नहीं है तो आपको प्लानिंग में आपको सिर्फ 10 मिनट नहीं सोछमा है अगले दिन पिर सोचे कि आपकी पुरानी लीस्ट में कोई काम DURA तोने रह गया उसको सबसे पहले लिखें उसके बाद आपको अ आपको क्या करना है तो आपकी efficiency दूसरों से कई गुना ज्यादा रहती है तो आज से आप क्या करेंगे एक चोटी सी चीज है आज से आप क्या करेंगे एक list बना देंगे कि अपने को क्या करना है अगले दिन और उस list के मुताबित ही काम करेंगे, लिस्ट के बार का कोई भी काम नहीं करेंगे, आप टालमटोल कर सकते हैं, आप प्रोकास्टिनेट कर सकते हैं, लेकिन आपको प्रोकास्टिनेट करने का तरीका आना चाहिए, there should be a रचनात्मक टालमटोल, एक क्रियेटिव प्रोकास्टिनेशन, आपको ये पता होना चाहिए कि आपको क्या पॉस्पॉन करना है, क्या आगे फैंकना है, क्या आज नहीं करना है और क्या मुझे करना है, रचनात्मक टालमटोल कीजिए, ना कि ये, कि ये काम सबसे important है, इसको मैं बाद में करूंगा, ऐसा करने की बजाए, ये काम मुझे करने है, ये काम अगर मैंने नहीं भी किये तो तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है रचनात्मक टालमटोल करने के लिए एक चीज आपको रचनात्मक टालमटोल करने का एक बहुत ही बैतर तरीका है क्या तरीका है? Start saying no हर चीज के लिए हर जो चीज आपको किसी ने कई है उसमें हा बोलने की जरूरत नहीं है ये काम आपको बोला हा मैं कर दूँगा ये काम बोला हा मैं वो भी कर दूँगा ये काम मैं वो भी कर दूँगा आपको ये करने की जरूरत नहीं है लेकिन इस नो शब्द को अपनी डिक्सनरी में लाने से पहले इस नो शब्द का इस्तमाल कैसे करना है ये आपको बलती अच्छे से आना चाहिए क्योंकि ये सबसे dangerous word है इससे रिष्टे टूट जाते हैं बिगड जाते हैं लेकिन अगर आपको पता है कि इसका इस्तमाल कैसा करना है तो तो क्या है ये आपकी efficiency को बढ़ाएगा उन महत्व महतरपु नहीं है, जो इंपॉर्टनट नहीं है। उन काम को करने के लिए आपको समय देगा। तो आप जब नोशंद का इश्तमाल करें, तो बहुती विनमरता के साथ करें, किसके साथ करें, विनमरता के साथ करें, पॉलाइटली आप उसको ऐसा बोले कि उसको पता भी नहीं चले कि उसको मना कर दिया है, लेकिन मना करना जरूरी है, हर काम आप नहीं कर सकते हैं, अगर आप मना करोगे, तो इस त जरूरी है, तो रचनात्मक ठालमतुल, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको खुद से सबसे बड़ा एक सवाल करना है, क्या करना है, सबसे बड़ा सवाल करना है, कि मैं ऐसा कौन सा काम कर रहा हूँ, जो मेरे लक्षे के लिए क्या है, जरूरी नहीं है, क्या है, आप दि इस काम को टालमटोल करके क्या कर दीजिए? हटा दीजिए, अगर आप ऐसा करेंगे तो क्या होगा? टाइम बचेगा, क्योंकि आपको लक्षे को पराप्त करने के लिए समय सीमा निर्दारी थे कि उसी समय में काम करना है लेकिन आपके पास इतना समय नहीं है कि उसको कर सके तो आपको क्या करना है? उन अनमहत्पून कामों को हटाना है, जो इंपोर्टन नहीं है जो आपको एम के उपर सीधा आपके एम को हिट करें फिर लोग क्या सोचते हैं उसकी बारे में आप चिंता मत कीजिए क्योंकि अगर आपने लक्षे को प्राप्त कर लिया, वही लोग जो बोल रहे थे कि यह क्या काम कर रहा था वही लोग आकर आपकी प्रसंचा करेंगे कि देखो, उसने क्या मेहनत की और लक्षे को क्या कर लिया? हासिल कर लिया यह सोड़े समय की बात होती है यह जो विशे है, यह इतना लंबा है कि अगर कितने ही दिनों तक खींचा जाए तो यह क्या है? पूरा नहीं हो सकता लेकिन हम सब कुछ एक साथ में नहीं करेंगे आज लक्षे को निडदारित करेंगे और जो छोटी छोटी बाते बताईए उसको आगे देखे जाएंगे क्योंकि यह जो भी चीज है सबसे बड़े पत्थर को तोड़ने की चीज है वो टाइम मेनेजमेंट होती है यह टाइम मेनेजमेंट के अंतरगत आती है वो टाइम मेनेजमेंट का टाइम मेनेजमेंट का एक रूल होता है वो क्यों किया जाता है क्यों करते है टाइम मेनेजमेंट आप टाइम मेनेजमेंट क्यों करते हो इंपोर्टेंट कामों को क्यों करते हो लक्षे को अगर मैं बोलू आप सब के अलग-अलग आंसर है लेकिन मैं बोलता हूँ उसके बाद बताना कि यही आंसर आप सब का है क्या time management का सिर्फ एक ही एक मक्षद है क्या मक्षद है कि आप समय को इस तरीके से बचाए कि जो लोग आप से प्रेम करते हैं जिन लोगों से आप प्रेम करते हैं जो लोग आपको खुशियां देते हैं जिन कामों से आपको खुशियां मिलती है उन कामों के लिए समय को क्या कर दें बचा दे क्या यही एक लक्षे है लक्षे प्राप्ति के लिए एक साधन जरूर है लक्षे प्राप्ति के लिए एक साधन जरूर है लेकिन time management का motive is only one कि आप समय को इस कदर बचाएं कि उस समय को आप अपने क्या कर सकते हैं सिर्फ पांच मेट आप समय को क्या कर सकते हैं बचा कर उन लोगों के साथ बिता सकते हैं जिनके साथ बिताने से आपको खुशिया मिलती है जिनके साथ बिताने से आपको क्या आता है, मज़ा आता है, तो time management का लक्ष एक ही है, आप office में quality time बिताएं, क्या करें, office में काम की quality important होती है, लेकिन घर में time की quantity important होती है, तो आज से एक चीज लेके जाएं, कि जब office में पहुंच जाएं, तो office में सिर्फ काम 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 और सिर् तो यह वह समय है जो आप अपने परिवार वालों से चुरा कर इस्तमाल कर रहे हैं क्योंकि वह समय किसका है परिवार वालों का इसका अर्थात यह नहीं है कि आप ओफिस ना जाएं ओफिस कम जाएं लेकिन आप ध्यान रखें कि आप ओफिस में जितना भी समय बिता रहे हैं ज्समें क्वालिटी टाइम ओना चाहिए,icherung क्योंकि यह यह वह समय है, जो आप अपने परिवार वालों से क्या करके बिता रहे है जो पोल्जिकर आँ आप अपने परिवार वालों का है, जो आप ओफिस में बिता रहे हैं तो ध्यान रखें आफिस को सब मेंबर्स को अपने परिवार के पास लिए आपस जाना है तेन थर्टी अलरी अपन टेन अ क्लोग का टाइम था एक बात ध्यान रखें ये आज जो भी बाते बताई है ये बाते सुनने के लिए नहीं थी इंप्लिमेंटेशन के लिए थी तो आज ही उसे इंप्लिमेंट कर दे एक छोटी बात बताकर सेशन को खताम करते हैं कि आप छोटा सा भी काम करें काम भले ही कितना भी छोटा हो अगर आप जो कर रहे हैं उसी काम को 365 दिन करेंगे अगर आज आप जो काम कर रहे हैं उसी काम को 365 दिन करेंगे आपका result क्या रहेगा वही रहेगा जो आज है लेकिन आज अगर आपने उसमें से एक छोटा सा फेर बदल कर दिया सिर्फ एक point दस्मलव एक छोटा सा फेर बदल कर दिया तो आपका result 34 टाइमस बढ़ जाता है तो आप ध्यान रखिए एक छोटा सा कुछ भी ले लेकिन आज ही उस काम को करें और क्या करें बार बार करें और बार बार करें और लगातार करें समय कम है तो we'll close the session with this लेकिन संसकार मंच के संसकार मंच सिदार्व ओनि जी मरा साब ने युवाओं को प्रेरीत रखने के लिए प्रेरीत करने के लिए उन कडियों को जोड के रखने के लिए एक संगठन बनाया था जो बकु भी जो ऐसा उन्होंने लक्षय निरिदारिट किया था एजेंडा के हिसाब से आज भी उतना ही अखंड उतना ही सटीक है बलकि मैं कहूंगा कि जैसे जैसे वह संगठन और ही जादा मजबूत होता जा रहा है तो आज संसकारमंच ने मुझे यह उपरचुनिटीज दी उसके लिए संसकारमंच को तहदिल से बहुत-बहुत धन्यव के साथ एक उर्जा के साथ रिचार्ज करते रहें तो ही इस प्रोग्राम रिचार्जिंग यूद को हम सफल बना सकते हैं थैंक यू वर्मच थैंक यू और अड़ के करपया बाद राजिस्टेशन काउंटर पर दे दे उसके साथ आपको एक और बॉक्स दिए एक पेपर द आपको एक प्रोग्राम रिचार्ज के साथ अगर और किसी मेंबर को या और किसी को भी भाई को संसकार्मन जॉइन करना हो तो उसके लिए भी अप्लिकेशन फॉर्म बाहर रखा हुआ है समय के बाद अलपाहर की व्यवस्ता रखी गई है प्लीस अलपाहर लेके पदा रहे उसी के साथ आज नवकार मंत्र का जाप अपने न्यूली एलेक्टेट प्रेजिडेंट प्रवीन जी नहार के यहां पे रखाओ गया है प्लीस वहां पे जरूर पदा रहे